कंप्यूटर सीखने के लिए हमारे चैनल Learn Coding को SUBSCRIBE करें।
हाय फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको NetworkDevices के बारे में बताऊंगा। तो इस वीडियो में हम किस NetworkDevice पे बात करेंगे, switch network device के ऊपर बात करेंगे। सबसे पहले हम देखेंगे what is switch, switch क्या होता है, Switch का यूज़ कहाँ करना है, ये क्या यूज़ के लिए इसको लगाया जाता है, इसका एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस सभी चीज़ों को इसी एक वीडियो में बताऊंगा, इसीलिए मैंने फुल एक्सप्लेनेशन लिखा है। इससे पहले मैंने हब डिवाइस के ऊपर वीडियो बनाया है, अगर आपने उसे नहीं देखा है प्लीज़ देख लीजिए चैनल के ऊपर जाके। तो चलिए switch device के ऊपर देखते हैं क्या होता है ये। Switch is a network device that connects multiple computers together in the network. Switch एक NetworkDevice है, ये क्या करता है, मल्टीपल कंप्यूटर्स को एक साथ ComputerNetwork से कनेक्ट करता है, नेटवर्क में कनेक्ट करता है। कौन? switch device, ठीक है। It is mainly use to send the private messages as well as there is no wasting of data. Switch का जो मेनली यूज़ किया जाता है वो प्राइवेट मैसेजेस के लिए किया जाता है, मतलब आप किसी को प्राइवेटली मैसेज देना चाहते हैं पर्टिकुलर इंसान को या सिस्टम को, तब आप क्या कर सकते हैं, switch network device use कर सकते हैं। और इसमें आपका जो डेटा होता है वो वेस्ट नहीं होता। वेस्ट इसलिए नहीं होता कि आप जिसको भेजना चाहते हैं सिर्फ उसी के पास जाएगा, बाकी किसी के पास नहीं जाएगा जिन्हें ज़रूरत भी नहीं है, ठीक है। तो ये हो गया अपना सेकंड पॉइंट। अगला पॉइंट क्या है, Switch can easily identify that which device is connected with which port by using MAC address. Switch क्या करता है, आइडेंटिफाई कर लेता है कि उसके किस पोर्ट में कौन सा डिवाइस कनेक्टेड है मैक एड्रेस के अकॉर्डिंग, ठीक है। तो इससे क्या होता है, that's why it delivered message on the particular destination machine. इसी मैक एड्रेस के वजह से Switch जो है पर्टिकुलर डेस्टिनेशन मशीन, मशीन में मैसेज को डिलीवर कर देता है। तो ये फिगर आपको दिखता ही होगा, उम्मीद करते हैं। तो यहाँ पे देखो ये होता है हमारा Switch, ठीक है, ये Switch हो गया। और यहाँ पे ये हो गया हमारा एक प्लगइन, इसमें तीन पोर्ट है और तीनों पोर्ट में अलग-अलग तीन सिस्टम कनेक्टेड हैं, और यहाँ पे भी तीन पोर्ट है, यहाँ पे भी तीन सिस्टम कनेक्टेड है। तो इन सिस्टम का अलग-अलग मैक एड्रेस है। तो जब भी आप पहली बार डेटा ट्रांसफ़र करेंगे ना, तो Switch क्या करता है, एक टेबल क्रिएट कर लेता है और वहाँ पे आपका मैक एड्रेस और आप जिसको भेजना चाह रहे हैं उस नोड का मैक एड्रेस यानी उस सिस्टम का मैक एड्रेस ये स्टोर कर लेता है। और इसी मैक एड्रेस के वजह से ये क्या करता है, डेस्टिनेशन मशीन में आपके डेटा को डायरेक्ट सेंड कर देता है। तो ये हो गया प्राइवेट मैसेज के लिए, मतलब अगर ये सिस्टम इसको भेजना चाहता है या फिर इसको भेजना चाहता है तो ये डायरेक्ट इसको भेज सकता है, इन लोगों के पास नहीं आएगा वो चीज़, ठीक है। तो आपका डेटा भी बच गया, डेटा जिसको आप भेजना चाहते थे उसके पास पहुंच भी गया। तो ये हो गया switch network device का सिंपल सा फिगर। एग्जाम में पूछेगा तो ड्रॉ कर दीजिएगा।
यहाँ पे आपको याद क्या रखना है, switch is more intelligent than hub. Hub के मुकाबले Switch बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंट होता है। इंटेलिजेंट का मतलब ये होता है कि ये क्या करता है ना, डेटा ट्रांसफ़र होते ही सोर्स मशीन और डेस्टिनेशन मशीन दोनों का एड्रेस नोट कर लेता है और उसी एड्रेस के अकॉर्डिंग आपका डेटा डिलीवर कर देता है, इसीलिए ये मोर इंटेलिजेंट हुआ। अभी चलिए मैं आपको एडवांटेज और डिसएडवांटेज बताता हूँ इसका। तो गाइस एडवांटेज देखो, पहला एडवांटेज क्या है, it generally use to unicast the message. Switch का ज़्यादातर यूज़ मैसेज को यूनिकास्ट करने के लिए किया जाता है। यूनिकास्ट का मतलब ये हुआ कि आप मान लीजिए किसी भी एक पर्टिकुलर सिस्टम में मैसेज भेज रहे हैं तो उसी को बोलते हैं यूनिकास्ट। अगर सभी जगह भेजेंगे एक ही बार में तो वो होता है ब्रॉडकास्ट, जो कि हब करता है। लेकिन Switch का यूज़ हम किस लिए करते हैं, यूनिकास्ट के लिए, किसी एक प्राइवेट मैसेज को एक जगह भेजने के लिए। सेकंड पॉइंट क्या है, it provide more security than hub. Hub के मुकाबले ना हमारा ये Switch होता है ये बहुत सिक्योरिटी हमें प्रोवाइड करता है। क्यों? क्योंकि इसमें हम पर्टिकुलर जगह पे मैसेज भेज देते हैं प्राइवेटली जिसको भेजना चाहते हैं, और Switch से हम जो भी लोकल एरिया नेटवर्क बनाते हैं switch device का यूज़ करके वो भी सिक्योर रहता है, ठीक है, उसे भी डिस्ट्रॉय करना मुश्किल होता है। थर्ड क्या होता है, switch support full duplex data transmission mode. Switch जो है full duplex data transmission mode support करता है। इस फिगर को आप देखिए, फुल डुप्लेक्स का मतलब क्या हुआ कि अगर ये सिस्टम इसको डेटा सेंड कर रहा है तो ये सिस्टम इसको भी सेंड कर सकता है। एक टाइम में यहाँ से डेटा सेंडिंग भी होगा और उधर से रिसीविंग भी होगा। तो सेंडिंग रिसीविंग जब सेम टाइम में होता है तो उसी को बोलते हैं फुल डुप्लेक्स। अगला पॉइंट क्या है, it is use to send the data packet based on MAC address. Switch क्या करता है, मैक एड्रेस के अकॉर्डिंग आपके डेटा पैकेट को आपके डेस्टिनेशन पर पहुंचाता है। मान लीजिए इसका टारगेट ये है तो Switch क्या करेगा, इसका भी मैक एड्रेस लेगा और इसका भी मैक एड्रेस लेगा और इसी मैक एड्रेस के अकॉर्डिंग डेस्टिनेशन मशीन में डेटा सेंड कर देगा, ठीक है। लास्ट पॉइंट क्या है एडवांटेज का, if a node fails there will be no effect in the entire network. अगर कोई एक नोड फेल हो जाता, नोड मतलब कंप्यूटर, ठीक है, अगर कोई एक नोड या कंप्यूटर फेल हो जाता है, जैसे मान लीजिए ये ख़राब हो गया, तो इसका मतलब ये नहीं कि आपका पूरा नेटवर्क बर्बाद हो गया, नहीं, ये हमारा Switch एकदम सही है और ये सभी नोड भी सही हैं, तो इनके बीच में वैसा ही काम कंटिन्यू रहेगा जैसा इसके रहने के पहले था। अभी डिसएडवांटेज क्या होता है Switch का, आपको वो भी पता होना चाहिए। If switch is failed then entire network will be failed. देखो गाइस, इस फिगर में हमारा ये Switch है, ठीक है, अगर ये Switch फेल हो गया ना तो हमारा जो ये नेटवर्क बना हुआ ना, हमने सिस्टम कनेक्ट करके जो लोकल नेटवर्क बनाया हुआ है, ये नेटवर्क अपने आप फेल हो जाएगा, क्योंकि Switch से ही तो हमने नेटवर्क क्रिएट करा है।
तो ये मेन डिसएडवांटेज होता है Switch का। सेकेंड पॉइंट क्या है, इट इज़ मोर एक्सपेंसिव. हमारा Switch काफ़ी ज़्यादा महंगा होता है। क्यों? क्योंकि ये इंटेलिजेंट होता है, इसमें डेटा हम प्राइवेटली सेंड कर सकते हैं, तो जब ये सब फैसिलिटी आपको चाहिए तो, तो महंगा रहेगा ही। अगला पॉइंट क्या है, डिफ़िकल्ट टू सेटअप। Switch को सेटअप करना काफ़ी डिफ़िकल्ट होता है। यहाँ पे सेटअप का मतलब क्या है कि मान लीजिए आप Switch से एक नेटवर्क बना चुके हैं, तो अगर आपको और नोड उसमें और कंप्यूटर ऐड करना है तो आप नहीं कर सकते, निकालना है तो ईजिली नहीं निकाल सकते। वैसे तो निकाल सकते हैं लेकिन डिफ़िकल्ट होगा ये सब करना, ठीक है। ये हो गया हमारा switch network device क्या होता है, इसका एडवांटेजेस, डिसएडवांटेजेस, यूजेस, मैंने सभी चीज़ें आपको इसी एक वीडियो में यहाँ पे देखो बता दिया है। वीडियो पसंद आ गया हो तो लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। हब नेटवर्क डिवाइस के बारे में अगर आपको ज़्यादा जानना है तो इस वीडियो को क्लिक करिए जो स्क्रीन पे दिख रहा है।